जान लोग कोशिश करेंगे अगले पूरे सौ दिन इसमें गुजारने की अपनी पट्टी आउतार दो यूगो ये है रेन रेन ये है यूगो और ये आज यहाँ पर पहली बार मिल रहे हैं और ये है एक न्यूक्लियर बंकर जिसे ये कहेंगे घर आने वाले सौ दिनों तक जो भी आपकी जरूरत हो वो सब इस बंकर के अंदर है नहीं चाहो तो वेज़िटेबल्स भी हुगा सकते हो बढ़िया अगर आप यहाँ देखें तो आपको मिलेगा आपका बेड्रूम चालीस फीट अंडर्ग्राब रुको क्या यहाँ उपर एक बेड है और यहाँ पेड है और सबसे जरूरी बात यहाँ है आपके पांच लाग डॉलर यह यह असली है इसे होना भी चाहिए अगर आप दोनों यहाँ सौ दिन रहते हो तो इसे रख सकते हो पर अगर कोई एक जाता है तो दोनों को कुछ नहीं मिलेगा हम नहीं जाएंगे सौ दिन में तुम्हारे पास हो सकते हैं आधा मिलियन डॉलर वो बहुत सारे पैसे हैं ओके देखते हैं वो सौ दिन निकाल पाते हैं या नहीं विश्वास नहीं होता कमाल है ना जैसे कि ये हमारा नया घर हो सही कहा तुम मेरी रूमेट हो रुको क्या हम सौ दिन तक सूरज नहीं देख पाएंगे अगर हम हमारा खाना उगा पाए तो सब कुछ सेट है फिलाल तो दोनों घुल मिल रहे हैं पर वो नहीं जानते कि ऐसा ज्यादा वक्त नहीं रहने वाला है तुम पूरे बेवकूफ हो तुमें चुडेल हो मुझे तुम बिलकुल पसंद नहीं हो हम पहली रात के लिए तैयार हो रहे हैं उमीद है नीचे नहीं गिरेंगे गुड नाइट यूगो गुड नाइट रें गुड वार्निंग क्या वक्त हो रहा है वो पता नहोना मुझे बिलकुल पसंद नहीं है कल हम एक दूसरे को जानते भी नहीं थे सही कहा और आज हम साथ में ब्रेकफस्ट बना रहे हैं हाला कि ये दोनों अभी-अभी मिले हैं लेकिन फिर भी इन दोनों को एक साथ काम करना होगा अगर इन्हें पाचलाग डॉलर्स जीतने हैं तो लेकिन जो भी हो यहाँ पर एक ट्विस्ट होने वाला है मुझे उस चीज को देकर थोड़ा सा शक हो रहा है ओ हां आखिर वो क्या होगा और वो बॉक्सेस लॉप क्यू है मुझे पता नहीं है लेकिन यहाँ पर कुछ तो अलग हो रहा है यहाँ ये बटन दिख रहा है इसे छुना मत ये दुनिया को बदल देने वाला बटन है पर वो पता करने के लिए हमें इंतिजार करना होगा दसवे दिन का अगर उससे पहले इन दोनों की हालत बोरियत से खराब नहीं हुई तो आज तुम क्या करोगे? मैं सीखूंगा की गीटार कैसे बजाते है? रेडियो की क्या ज़रूरत जब मैं खुदी रेडियो बन सकता हूँ? ये कैसे बजाते हैं? अगले सौ दिनों तक मैं स्पानिश लिखने की कोशिश करूँगी ये बंकर के अंदर तीसरा दिन है तुम इस दुनिया के मेरे फेवरेट इंसान हो और चौथा दिन आते ही एक अंजान के साथ रहने के नुकसान भी सामने आने लगे थे मुझे तुम्हे कुछ बताना है, कल तुम जोरो से खराटे ले रहे थे सौरी ये रपलक्स होते तो अच्छा होता पर कोई बात नहीं अगर रेन ने कभी मुझे परेशान किया, तो ये उसे डरा देगा यूँँग ये हमारा बाहर का ग्यूर है, और ये बस सुमिटी है वो देखने में कितना भदा है, हे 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 पर क्यूंकि बाहर जाना मतलब पाँच लाग गवाना था, तो उन्हें कुछ समझोते करने ही पड़े थे मैंने हम दोनों के लिए काफी सलाद बनाया है मैं बहुत बोर हो गई हूँ आज हम कैन फूर से एक सिंगासन बनाने वारे है मैं हूँ यूगो और यह हमारी बंकर की सिंदगी है और जब वो दसवे दिन पर पहुचे तब वक्त आ गया था मेरे स्पेशल आफर का यह जीमी है ठीक है, शायद वक्त आ गया है इस वीडियो का ट्विस्ट दिखाने का यहाँ दोनों साइड में दो बॉक्सिस हैं यह हमने पहले भी देखा था क्या लगता है, इसके अंदर क्या है? एक बटन? एक बटन? ओ माइ गॉड एक हैंड स्कानर और दूसरी साइड पे एक और हैंड स्कानर ओ, एक और चीज़ एक वन मिनिनट टाइमर हे चैनलर, चलो शुरू करो आखिरकार जैसा कि आप देख रहे हैं टाइमर अब उल्टी गिंती कर रहा है अगर आप उस टाइमर को कभी भी जीरो पर जाने देते हैं तो आपका पैसा तुरंट आग की लब्तों में गिर जाएगा जिससे उस पांच लाग डॉलर के हर एक डॉलर राख हो जाएंगे और अपने पैसों को जलने से रोकने के लिए आप दोनों को मिल कर काम करना होगा ये बहुत आसान है अपने हाथ इन स्कैनर्स पर रखो और ये देखो टाइमर रुग गया तो हर एक दिन किसी भी टाइम पर ऐसा हो सकता है हर एक दिन? एक बार भी गलती की तो खेल खट में हमें हमारे बेर्स यहां नीचिलाने चाहिए उझे अभी भी सीने पर वजन लग रहा है वो बटन दिन में बस एक ही बार बज़ेगा मैं जूट नहीं कहूंगी मैं अभी बहुत ज्यादा स्ट्रेस में हूँ यह सोच कर कि वो बटन कभी भी दबाया जा सकता है हाँ सच में और रियूगो और रेन ने अपना फ्री टाइम साथ काम करने के लिए और सीखने में बिताया यह बीजबूट कैब जल्दी करो तुम कर सकती हो और सच में ऐसा लग रहा था कि वो 5 लाग डॉलर्स जीतने की कगार पर है पर एक सुभा उनकी टीम की शक्ती देखने के लिए मैं 6 बजे उनसे मिलने चला गया ताकि अलाम चला कर देख सकूँ कि वो फस्ते हैं या नहीं ओ माई गॉड जल्दी करो पर वो अब भी बहुत फास्त थे यूगो और रेन बस अलाम को रोकने में ही फास नहीं थे क्योंकि जो सप्राइज मैंने फ्लोर की नीचे चुपाया था उसे ढूलने में उन्हें सिर्फ तेरा दिन ही लगे और अब जो उनके पास दुनिया का सबसे बेस्ट चॉकलेट था यूगो और रेन अपने पैसों को जलने से बचाने की कोशिश में पूरी तरह से लग गए जैसे जैसे एक एक दिन जाता गया वो एक दिन पांच लाग डॉलर्स जीतने के करीब आते गए और अब से हर दस्वे दिन मैं उनके पास एक आफर लेकर जाऊँगा और क्योंकि आज डे 20 है नोलन तुम मुझे सुन सकते हो बटन दबाओ तुम दोनों सच में इसमें माहर हो गए हो और ये सिर्फ कुछ सेकंड्स में ही कर रहे हो जिसकी वज़े से मैं सोच रहा हूँ तुम्हें मिनिट्स की जरूरत है भी या नहीं हमें पसंद आएगा हाँ सच में देखते है तुम्हें ये पसंद आता है नहीं मैं एड करूंगा पूरे पचास हजार डॉलर्स इस प्राइस पूल में जिसके बाद ये हो जाएंगे पूरे पांच लाख और पचास हजार डॉलर्स अगर आप दोनों मुझे इस टाइमर को सेट करने दोगे 30 सेकंड पर अच्छे से सोच ले ना क्यूंकि अगले 80 दिन आप दोनों के पास इस पर हाथ रखने के लिए बस 30 सेकंड होंगे अगर एक बार भी चूके तो पांच की जगह साड़े पांच लाख डॉलर्स जल हमें ये करना चाहिए ठीक है कर लोगे जरूर करेंगे अब ये पर्मिनेंटली 30 सेकंड पर रुख जाएगा नोलन ये आये तुम्हारे पैसे जैसा वादा किया था ये रहे आपके 50,000 डॉलर्स उमीद हैसे आप बाहर ना हो जाओ जूट नहीं कहूंगा शायद वो एक गल अब मुझे यहां बोर नहीं हो रहा इसलिए तीसवे दिन पर देखते हैं हम मुश्किल को बढ़ा सकते हैं या नहीं ये तीसवा दिन है और मेरे पास एक और आफर है वो आफर क्या है वो बताने के बदले मैं आपको दिखाता हूँ वो बटन दबाओ कितना सन्नाटा है यही मेरा ओफर है पचास हजार डॉलर्स प्राइस पूल में आड़ किये जाएंगे जो कि कुल मिलाके हो जाएंगे छे लाग डॉलर्स पर उसके बाद हर दिन अलाम बजने पर कोई आवाज नहीं होगी मैं सोचने के लिए थोड़ा वक्त देता हूँ अहाँ वो आलाम फिर से कभी नहीं बजेगा अगर यह आखरी मनी ओफर हुई तो हमारे पासपोरे पाच लाग पचास हजार है जिने हमने अब तक बचाए रखा है क्या वो काफी नहीं है अभी यह चैलेंज खतम होने तक हमें शिफ्ट्स लेनी होगी ताकि इसे पूरा कर सके तुम वैसा करना चाहते हो यह बहुत ज्यादा पैसे है ठीके गाइस पैसले का वक्त आ गया क्या आप प्राइस पूल में पचास हजार अड़ करना चाहते हो ताकि मैं साउंड को आफ करना हमें यह बहुत पसंद तो है लेकिन नहीं हम नहीं करेंगे सच में आप दोनों टेसला खरीच सकते हो हाँ पर हम अब भी टेसला खरीच सकते हैं और टेसला खरीच सकते हो मुझे बस एक कार चाहिए ठीके मिलते हैं पता नहीं कभी शायद फ्यूचर में कभी जल्दी मुलाकात होगी विश्वास नहीं होता हमने ना कहा जिमी ने अभी अभी पचास हजर आफर किये उन्हें कौन ना कहता उतने पैसों को ना कहना बहुत दुख हो रहा है बाद में वो ठीक हो जाएगा वो उसे भूल जाएगा शायद हमने सही पैसला लिया है तो अपने रिष्टे को पहले जसा करने के लिए उन्होंने अपनी टीम का एक लोगो बनाने के लिए खाने का सामान एक साइड में कर दिया और अपनी टीम का नाम रखा दे सूर रैट्स वाँ, मैंने कमाल कर दिया पर वो काफी नहीं था क्योंकि हूगो परिशान था कि वो यहां के लगभग सभी काम कर रहा था जैसे कि मचलियों को खाना खिलाना और टैंक को साफ करना ये गटिया है और गार्डन को मेंटेन करना ताकि उन्हें कभी वेजटेबल्स की कमी ना हो और बस इतना ही नहीं सबसे ज्यादा कुकिंग यूगो नहीं की थी और क्योंकि वो दिन के तीन वक्त खाना खाते थे तो कुल मिलाकर उसने दोनों के लिए करीब सौ बार खाना बनाया था और जब उनके बीच टेंशन बढ़ते जा रही थी मेरी डे 40 ओफर उनकी मुश्किले कम नहीं करने वाली थी हमारे बंकर में जाने से पहले वक्त है सकर को लाने का नोलन? मैं वही कहने वाला था वो मनी सकर डे 40 की शुरुवात करने से पहले हे चैनलर शुरू हो जाओ चैनलर ओटरी कभी उपर जमीन पर है और पूरे एक लाग डॉलर्स को वैक्यूम कर रहे हैं जो आपने हारे नहीं है हम कर रहे हैं ये सक हो रहा है और अगले 10 मिनिट में अगर तुम में से कोई भी बाहर जाता है तो वो उस वैक्यूम किये हुए एक लाग डॉलर्स के साथ घर जा सकता है और दूसरा इंसान बाहर नहीं होगा पर अब अपने टीम मेट को धोका दे रहे होगे जो की इस बंकर में अकेला पड़ जाएगा पूरे साठे चार लाग डॉलर्स जीतने के लिए अगर तुमें से कोई जाना चाहता है तो अभी मौका है शायद मैं जा सकता हूँ मैं ही यहाँ पर सभी काम करता हूँ पूरी कुकिंग मैं करता हूँ प्लांस का ख्याल रखता हूँ बुरा ही सही पर मैं गीटार से एंटरटेन करता हूँ शायद मुझे जाना चाहिए नहीं, बिल्कुल नहीं शायद मैं जाऊंगा हमें सेवर रैट्स के जैसे एक साथ रहना चाहिए हम ये कर सकते है डूर आखिर तुम्हारा दिमाग जगपे है या नहीं अगर तुम्हें अगली ओफर के लिए हां कहना है तो मैं भी हां ही कहूँगी जो भी होगो चाहेगा मैं वादा कर रही हूँ मुझे अप्पी लगता है कि वो बाहर जाएगा ठीक है, क्या तुम में से कोई एक वो एक लाग डॉलर्स लेकर अपनी कार की डिक्की में रखकर घर ले जाएगा मेरा जावाब नहीं है I'm sorry पर मैं नहीं जाओंगा यह रुकूंगा तो मैं जाकर एक लाग डॉलर्स वापस रखता हूँ दस दिन बाद मिलते हैं और हाला कि उन्होंने आखिर में साथ रहने का पैसला किया था यूगो का सिवर राच से मन निकलता जा रहा था मैं करिब करिब बस टूटने ही वाली थी एकदम से मजबूर क्या मुझे उसे जाने देना या चाहिए था यूगो क्या सोच रहो तुम तुम थोड़ी अजीब हो तुम मेरे लिए थोड़े जादा ही बेसिक हो मुझे बेसिक रहने में कोई दिक्कत नहीं है मुझे बेसिक रहना पसंद नहीं खीक है पर वो बहुत घटिया है तुम बहुत बेवकूफ हो उसने अभी-भी क्या कहा प्लीज मेरे उपर ऐसे मत चिलाओ ये पागलपन है मुझे नहीं लगता वो ये कर पाएंगे अगले चार दिनों तक यूगो और रेन ने एक दूसरे से बात तक नहीं की जो कि मेरे कॉंटेंट के लिए सही नहीं है तो मैंने बंकर में एक नया महमान लाकर चीज़ों को थोड़ा अलग करने का फैसला किया वो और एक स्कैनर लग रहा है क्या वो यहां किसी को ला रहे है वैसा होगा तो बहुत बुरा होगा मैं और किसी पर भरोसा नहीं कर सकता पर शायद वो हमें जल्दी पता चल जाएगा बहुत धीर जल्दी क्या हाल है इस सीडी से मुझे बहुत डर लगता है मैं तुम्हारे लिए एक दोस्त लाया हूँ ओके अपनी आखें बंद करो ऐसा कोई जिससे ऐसी जगहों पर हैने का एक्सपीरियंस है मैं लाया हूँ रायन प्राहन को ये है ओके तुम कुछ ज्यादा ही छोटे लग रहे हो ये सही नहीं है ऐसे शुरुबात नहीं करनी चाहिए थी क्यूकि ये अगले पचास घंटे आपके साथ ही रहने वाला है ये कमाल है अब जो तुम्हें कंटेस्टेंट हो मैं ऐसा नहीं करना चाहता था तुम्हें यूगो रेन की तरह रूल्स को फॉलू करना होगा मैं एक मुसीबत हूँ तुम्हें ये कपड़े पहने होंगे अच्छे लग रहे हो और पूरे पचास घंटों के बाद पचास दिन पूरे हो जाएंगे रायन तब तक आपके साथ ही रहेगा मज़े करना रुको जिमी नहीं एंजोई रायन है यूगो यूगो मैं रायन हूँ हाई मिलके अच्छा लगा मुझे भी अच्छा लगा दोस्ट नए रूमेट्स नए रूमेट्स गाईस मैं काप रहा हूँ बहुत ही नर्वस हूँ सच कहूँ तो मुझे रायन की बैग चेक करनी चाहिए थी क्योंकि मैं कुछ ले कर रहा हूँ वियॉंसे यह उसके गाने है यह उसके गाने है डूड यह वक्त है हमारे पहले बटन प्रेस का पर मैं तब तक इंतजार करूँगा जब तक वो बटन से ज्यादा दूर नहीं जाते जल्दी से वाश रूम जाके आती है वो हर वक्त वाश रूम ही जाती रहती है मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि इन्हें यहां रखते हैं अभी अभी पचास दिन पूरे हुए हैं हुगो और रेन एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते और यह एक्चुली एक खत्रा है अगर उन्हें यह 100 दिन का चैलेंज पूरा करना है तो मैंने देखा है तुम दोनों दिन में एक बार भी एक दूसरे से बात नहीं करते हो उनके साथ एक पूरा दिन बिताने के बाद मुझे ऐसास हुआ कि मुझे यहां लाने की एक वज़ा है हुगो और रेन से 100 देज पूरे करवाने हैं तो आज हम करेंगे एक फ्रेंडशिप टेस्ट तो पहला टेस्ट है एक दूसरे के दिल में पूरे 60 सेकंड तक जहांकना है ठीक है तुम नुक तयार हो 3, 2, 1 सक्सेस यह है तुमारा फाइनल कोश्चन रेन आखिर तुम हुगो के लिए क्यों जीतना चाहती हो यह उसके लिए कमाल का मौका है और यह मिस्टर बिस्ट का बहुत बड़ा फैन है इसे जीतना ही होगा उन्होंने इस वीडियो के लिए बहुत बढ़िया इंसान चुना है यह बिल्कुल सच है यूगो अब तुम बताओ कि रेन के लिए तुमें इस चैलेंज को क्यों जीतना है उसकी फैमली उसकी बहुत मदद करती है और इसलिए कि जो वो चाहे वो कर सके वाव वो सच में अपने पैरेंट्स को रीपे करना चाहती है मैं बस उनकी जिंदेगी बहतर करना चाहता हूँ सच में, मैं अब रोने वाली हूँ वाव दोस्तों और एक बात याद रखना यह आप खुद के लिए नहीं, एक दूसरे के लिए भी कर रहे हो बिल्कुल सही तो ये पैसे आपके हुए फ्रेंट्शिप टेस्स कम्प्लीट तूम पास हो गए राएन की बज़े से चीजे पहले से बहतर होने लगी और जब पचासवा दिन आया वोव, तुम पार्टी कर रहे हो उन्होंने फीस्टिबल्स का एक चॉकलेट केक बनाया जाहिरा उसका टेस्ट कमाल का था तूम दोनों सच में लाजवाब इनसान हो यह आओ बदकिस्मती से राएन तुम्हारे पचास घंटे पूरे होते हैं मुझे तुम्हें बहार ले जाना होगा इस अपोकलाप्स बंकर से निकलने के बाद पहली चीज मैंने नोलन की फेज देखी और वो बस वापस ही जाने वाला था और अब जो राएन जा चुका है क्या लगता है डे फिफ्टी का ओफर क्या होगा मुझे लगता है क्योंकि हम इतनी दूर आये हैं तो तुम टाइम को भी आधा कर दोगे तुम बहुत करीब हो मेरा डे फिफ्टी का ओफर है इस टाइमर से आप जितने भी सेकंड्स बचाते हो उतने पांच हजा डॉलर में इसमें आड करूँगा यह है वो ओफर डिसाइड करने के लिए दस मिनिट है मैं सोच रहा हूँ या तो दस या पंद्रा ये बहुत रिस्की होगा तुमने कहा था अगर मैं रुपता हूँ तो किस भी चैलेंज के लिए हा कर सकता हूँ दस सेकंड्स से कम दूझे वो चलेगा तो चलो कम कर देते हैं आप लोग क्या सोच रहे हैं चलो तो फिर दस सेकंड्स कम कर देते हैं हम इसमें पैसे आड करते हैं तांक यू जीमी ये रहे आपके पैसे शे लाग डॉलर्स और अब जो मैंने इसमें पचास हजार डॉलर्स और एड किये हैं मैं एक बार फिर से आपको इस बंकर में छोड़ के जा रहा हूँ दस दिन के बाद मिलते हैं ठीक है मिलते हैं जीमी अभी ये डे 51 है और रायन के बिना पहले सुबह अब यहाँ पर बहुत सन्नाट अचाया है अभी अभी हमने हमारे पहले 20 सेकेंड अलाम कानुभा हूँ किया वो थोड़ा डरावना था उसे वैसे कम होते देखना सच में थोड़ा डरावना था रायन के बंकर में शांती लाने के बाद यूगो और रेन के रिष्टे में फिर से एक बार दरार आने लगी मैं साफ साफ बता दी हूँ यूगो हमारे पास इसके लिए चार्जर नहीं है और इस बैटरी को मैं अभी खाली करने वाली हूँ क्या एक सॉंग भी नहीं सुन सकता मेरी बुक्स है और मेरा सोफा म्यूजिक के साथ पेंट करना बहुत बढ़िया लगता है क्या तुम यहां केव में आना चाहोगी रेन क्या मुसीबत है और जैसे दिन बीते हूगो और रेन के बीच की टेंशन उनसे और ज्यादा गलतिया करवाने लगी मैं मचलियो को खाना के लाती हूँ मॉर्निंग पीशेस यहां आजाओ खाने का टाइम हो गया रेन आ रही हो रेन चलो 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 चलती आओ तुमने बहुत वक्त लगा दिया मैं इसलिए तीन लाग नहीं गवाने वाला क्योंकि रेन का दिमाग गेम में नहीं है मेरी नौर्मल लाइफ कैसे थी वो मैं सच में भूल रही हूँ इस बंकर में आखे खोन लाप ऐसा है जैसे मेरी नौर्मल लाइफ कभी नहीं थी लगता है जैसे ये कभी भी खतम नहीं होने वाला पर चाहे कुछ भी हो जाए यूगो और रेन मुझे अपने पैसों को आग लगाने से बार बार रोपते रहे और आ गया डे सिक्स्टे पर चाहता था कि मैं उनकी लालच को और बढ़ा सकता हूँ या नहीं देखते हैं इस बार बटन कौन दबाएगा मैं जीत गया, मैं जीत गया ओ और नहीं मुझे नीचे कुछ तो गिराना है क्या तुम थोड़ा दूर हट जाओगे उसके लिए सौरी मेरा डे सिक्स्टी का ओफर मैं आपको दूँगा ये पूरे पचास हजार डॉलर्स अगर आप मुझे हलाम दिन में तीन बार बजाने दोगे ना कि बस एक बार जब तक ये चैलेंज खतम नहीं होता मैं आप दोनों को सोचने देता हूँ पर क्या पता अगर वो ऐसे आते रहे तो तब आखीर कैसा होगा तो बहुत बढ़िया होगा ठीक है हम इस पचास हजार के साथ क्या करने वाले क्या मैं इन्हें आपके बैंक अकाउंट में डालूँ या फिर नहीं नहीं सच में तो मैं ये पैसे लेकर जाता हूँ क्योंकि ये मेरे बंकर में पूरे दो महीने पहले आये और डे 61 आते आते मौसम काफी बदल गया था और साथी में उनका सबर भी मैं पूरा दिन देन से उटने के बाद एक ही जगह पर रहकर परेशान हो गई हूँ मुझे अब नॉर्मल नहीं लग रहा इसमें मजा भी नहीं आ रहा अब मैं और पढ़ना नहीं चाहती लिखने की इच्छा नहीं ये पेंट करना भी नहीं अच्छा लगता पहले जो मज़ेदार हुआ कर था था वो बोरिंग लगता है एक साथ एक ही जगह पर पूरे साथ दिन बिताने के बाद यूगो को अपनी खुद की केव में अखेले रहने की आदत सी हो चुकी थी मैं मेरी केव में जाकर पढ़ते वे थोड़ा वक्त बिताऊंगा तुम पूरे दिन पढ़ रहे हो यूगो यूगो का अटेंशन पाने के लिए रेन को मामला अपने हाथों में लेने की ज़रूरत पढ़ी तुमने मेरी बुक्स चुपाई है मैंने तुमारी बुक्स चुपाई? नहीं मुझे पता है तुम मेरे साथ मजाग कर रही हो लेकिन मेरे पास वहाँ और बुक्स है जिमी की डे 40 के आफर यहाद आ रही है मैं वो ले सकता था पर मैंने नहीं कहा क्योंकि मुझे और पैसे चाहिए थे तो ये सोच कर कि अब मेरे पास कोई और आप्शन नहीं है क्योंकि मैंने रुकने का फैसला किया क्या पता ये मुझसे होगा या नहीं यूगो की आवाज में छुपा पच्चतावा सुनने के बाद मैंने डे 70 पर ऐसा आफर लाया जो उसके लिए बिल्कुल ही परफेक्ट था पर हमेशा की तरह सबसे पहले हमें वो बटन दबाना होगा तुमने बंद कर दिया ये तुमने क्या कर दिया क्या हाल है हम बढ़िया है तुम कैसे हो अफर बताने से पहले मुझे आपको अलग करना होगा यूगो तुम उपर जाओ और रेन तुम पैसों के पास अब बनानी होगी एक दीवार ये परदे मुझे परिशान कर रहे हैं ये क्या चल रहा है क्या होने वाला है हे काल जल्दी से पैसों को सक करो दो लाग खीच रहे हैं हम अभी इस छे लाग डॉलर्स के प्राइस पूल से पूरे दो लाग डॉलर्स खीच रहे हैं और बिल्कुल मेरी पिछली ओफर की तरह अगर कोई बाहर जाता है तो एक लाग डॉलर्स उसके हो जाएंगे शायद मैं जाने वाला हूँ नहीं नहीं जा सकते तुम में से एक जा सकता है इन पैसों के साथ तुमने वो ओफर फिर से लाया हाँ पर इस बार आप ले जाओगे पूरे दो लाख डॉलर्स वो भी दूसरे इंसान को बाहर किये बिना अगर ये दे फॉर्टी की ओफर की तरह नहीं है इस बार मैंने आपको अलग कर दिया है तो इस बार वो तुम्हें जाने से रोक नहीं सकती अगर तुम जाना चाहो तो ये तो कमाल है जिम्मी मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो तुम रेन पर ऐसा नहीं करोगे क्योंकि अब तीन लाख के लिए कंपीट करने के बदले जो कि तुम दोनों जीतोगे अगर तुम यहार हैते हो तो अब बो जीतेगी पूरे चार लाख डॉलर्स चाहिए या नहीं मैं आपको बताता हूँ Monster Hunter Now के बारे Monster Hunter Now एक free to play mobile game है Niantic की तरफ से ठीक जैसे Pokemon Go ये सुनके तुमें खेलने का मन हुआ ये इसके लिए बहुत बुरा वक्त है और ये गे मच्छे से दिखाने के लिए मुझे उपर जाना होगा Monster Hunter Now हमें encourage करता है कि हम बाहर जाएं और monsters को ढूंडे सचो आप एक dog को घुमाते-घुमाते monsters को हंट कर सकते हो या आप festivals करीदते हुए भी monsters को ढूंड सकते हो शायद डेट पर भी वैसा कभी नहीं हो सकता बर तो monsters से लड़ सकते हो Monster Hunter Now ने मुझे दिया है मेरा अपना end game quest जो की 30 दिनों तक available है plus Mr.Beast Swords, Shields और दूसरे end game items description के link पर क्लिक करें या QR code scan करें और Monster Hunter डाउनलोड करें Mr.Beast Hunt code से special items को free में पाए मेरा quest सिर्फ अगले 30 दिनों तक available है तो जरा जल्दी कीजिए मैंने पहले ही एक लाग गवाय है और याद रहे अगर कोई बाहर नहीं आता तो अभी भी इस bunker में पूरा एक महीना रहना होगा क्या तुम्हें अपने परिबार से मिलना है क्या तुम्हें सूरज की रोशनी देखनी है और सबसे जरूरी क्या तुम्हें बंकर के दूसरे इंसान की फिक्र है और चाहते हो कि वो एक और लाग जीते पूरे दो लाग डॉलर्स जीतने का ये आखरी मौका है हम नीचे आ रहे हैं वो अब भी वहा हो ये हो नहीं सकते और अब मैं ये परदे निकालने वाला हूँ और देखते हैं कोई गया या नहीं तुम मेंसे कोई भी नहीं गया क्या अरे बाँ क्यूकि दोनों मेंसे कोई नहीं गया ये रहे तुम्हारे दो लाग डॉलर्स वापस मिलता हूँ अगले दस दिन में मैंने अभी अभी दो लाग को ना कहा मैं हैरान हूँ कि तुमने ना कहा, उम्मीदे तुम्हें पश्टावा नहीं होगा, क्योंकि वो नहीं सुनना चाहिए मैं हाला कि उनमें से कोई नहीं गया, पर पैसे ही थे जो उन्हें साथ बंद हैं वे थे फर्क नहीं पड़ता कि मैं ये करता हूँ या नहीं, कभी-कभी इस चैलेंज का सबसे हाट पार्ट वो अलाम भी नहीं होता वो होता है एक दूसरे के साथ रहना, खास कर तब जब वो बहुत डिमांडिंग हो मेरे लिए चिकन बनाओगे, मेरे लिए स्क्रैंबल्ड एक्ज बनाओगे, क्या तुम्हारा होने के बाद मेरे लिए थोड़े एक्ज और चोरीजो बनाओगे मैं बहुत परेशान हूँ, मैं हर दिन एक ही चीज करकर के परेशान हो गया हूँ, मुझे रेन की मदद करने में दिक्कत नहीं है, अगर अभी जिमी नीची आकर मुझे ये कहे कि यूगो तुम अभी जा सकते हो, ये लो दस हजार डॉलर्स, तो शायद मैं वो ली लूँगा रेन के साथ इतना वक्त बिताने के बाद, यूगो बहुत ऊप गया था, और उनके ब्लांट्स लिटरली सड रहे थे, और रेन अपने हाथ गंदे नहीं करना चाहती थी क्या तुम वो गंदा पानी बाहर निकालोगी? क्या, तुम मेरी मदद नहीं करोगी? आखरी स्टेप था, और उसकी हिम्मत पूरी तरह से तूट चुकी थी शायद मैं जाना चाहता हूँ तो फिर जाओ, वो पैसे जल जाएंगे और हम दोनों कुछ नहीं जीतेंगे मैं बता सकता हूँ कि उन्हें परिशानी हो रही है तो देखते हैं मेरी अगली आफर उन्हें खुश करती है